इस वीडियो में आपका स्वागत है। सभी वैली के लिए गुड न्यूज़ है। CSC के पोर्टल में Eshram N D U W service live हो गया है। वैली का इंतजार हुआ खत्म। CSC के पोर्टल में Eshram सर्विस ऐड हो चुका है। तो चलिए CSC के पोर्टल में चलते हैं और लाइव दिखाने वाले हैं। CSC पोर्टल को लॉगिन करना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, newly arrived recently add service, यहाँ आप देख सकते हैं Eshram N D U W registration, इसमें क्लिक करना है। राइट साइड सर्विस आ गया है, व्यू प्रोडक्ट में क्लिक करना है। Eshram सर्विस में आ चुके हैं। यहाँ आप देख सकते हैं registration through C S C digital सेवा, इसमें क्लिक करना है। CSC से कनेक्ट करना है, आईडी पासवर्ड डाल के साइन इन करना है। Eshram सर्विस CSC से कनेक्ट हो गया है। डैशबोर्ड, यहाँ से अपना प्रोफाइल देख सकते हैं। C S C valley, valley name, C S C I D, email I D, state. सभी वैलीज के लिए बहुत बड़ा खुशखबरी है। फिर से Eshram सर्विस CSC में लाइव हो गया है। न्यू लेबर कार्ड अप्लाई करने के लिए यू डब्ल्यू रजिस्ट्रेशन में क्लिक करना है। लेबर कार्ड अप्लाई प्रोसेसिंग तो आप जानते हैं। Aadhaar linked mobile number, Aadhaar card में जो मोबाइल नंबर लिंक है वही मोबाइल नंबर को फिल करना है। इस कैप्चा को यहाँ फिल करना है और सेंड ओ टी पी में क्लिक करना है। न्यू लेबर कार्ड कैसे अप्लाई करना है आई बटन में मिल जाएगा। तो चलिए अभी बैक चलते हैं। Eshram सर्विस से जितना भी कार्ड अप्लाई कीजिएगा उसे देखने के लिए यू डब्ल्यू रजिस्ट्रेशन में क्लिक करना है। N D U W complete registration user, यहाँ से अप्लाई किया हुआ कार्ड का डिटेल्स देख सकते हैं, कितना कार्ड अभी तक अप्लाई कर चुके हैं। तो इस वीडियो में इतना ही बताना था। CSC के पोर्टल में Eshram सर्विस ऐड हो गया है। हम सब वैलीज के लिए बहुत बड़ा खुशखबरी है। हम सब वैली मिलके कस्टमर का लेबर कार्ड बना के देंगे। I hope so video पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि CSC में जब भी न्यू अपडेट आए नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।